नमस्कार वेलकम टू दिस यूट्यूब चैनल आज हम आपको एक एक्स्क्लूजव तस्वीर दिखा रहे हैं मैं आज हूँ बाबा काशी विशुनात की नगरी वारा नसी में वारा नसी की बदली हुई तस्वीर आपने बहुत जगह देखी होगी लेकिन इतनी डीटेल में और इतनी सारी बातों के साथ आज पहली बार आपको दिखा रहे हैं बाबा के मंदिर को अब बदला जा रहा है जिन सकरी गलियों से होते हुए आप पहले मंदिर पर आते थे अब वो पूरी तरह से 57,000 स्क्वेर मीटर इलाके का बन चुका है यानि कि इतना बड़ा प्रांगण है जो आपको चारों ओर देखते ही बनता है और एक ही नहीं कई मंदिर हो गए हैं यानि कि बाबा विश्वनात का मंदिर सबसे प्रथम सर्वोत्तम और ध्वज जो करीब 60 पूट उचा है वो अभी भी इस पूरे प्रांगण और इस पूरे इलाके का सबसे उचा ध्वज है यह खासियत है इस मंदिर की जिसे अब एकदम नवीन अंदाज में पेश किया जा रहा है प्रदान मंदरी नरेंद्र मोदी यहां से सांसद हैं और उन्होंने वादा किया था कि इलाके और शहर की तस्वीर बदलेंगे और उसमें सबसे बड़ा यह काशी विश्वनात कॉर मंदिर आप देख रहे हैं यह है भुवनेश्वर जी का मंदिर के साथ साथ दूसरा मंदिर आता है तारकेश्वर जी का मंदिर जो पहले बगल बगलते दिखते ही नहीं थे लेकिन अब दिख रहे हैं उसके बाद आता है बाबा विश्वनात का मंदिर काशी विश्वनात म वंबम है और उसके बाद आता है दूसरा मंदिर यानि की वैकुंट मंदिर वैकुंट जी के मंदिर के बाद है दंड पानी जी जो दंड देते हैं अगर आपने कुछ गलती की तो बाबा के मंदिर में आरती पूजा नर्चन कैसे चलता है वो आपको दिखाते हैं अंदर की त जो आपको घाट पहले दिखता नहीं था मैं उस गंगा घाट से जल लेकर कमंडल में आई हूं बाबा पर चढ़ाया है और बाबा पर चढ़ाने का अनुभव अनुभूती अधूत होती है यह जो पीछे आप पूरा प्रांगर देख रहे हैं यह अब बदल गया है पहले यह करीब 400 घर हुआ करते थे इन 400 घर को तोड़ कर 57,000 स्क्वेर फीट इलाके में यानि कि मंदिर से लेकर आपको सीधे दिखाई देगी अब गंगा मैया 300 मीटर का इस डिस्टिंस हो जाएगा जो कभी किलो मीटर दर किलो मीटर हुआ करता था और किलो मीटर के किलो मीटर आपको चल कर आना पड़ता था हाटों से होते हुए घुमते हुए गलियों से होते हुए लेकिन एक तस्वीर आपको बड़ी जरूरी है दिखाना यह प्र वरतन कर दिये गये हैं, यानि कि अब आपको मंदिर से थोड़ा सा बाहर जाते ही, भवि दर्वाजे से जाते ही आपको दिखेगा पहले मागंगा का दर्शन होगा उसके बाद फसिलिटेशन सेंटर यानि की टूरिस् सिलिटेशन सेंटर बनाए गए हैं उसके साथ रहने के लिए जगा करीब 8 Dr. guest house, guest rooms बनाए गए हैं साथी साथ utility centers बनाए गए हैं और utility center के अलावा यहां पर आने वालों के लिए gallery, museum, वारण 80 gallery वो सारी तस्वीरें जो अब तक आपने किताबों में पन्नों में पलट पलट के देखी हैं लेकिन अब यह बदलती तस्वीर के साथ है आपको हम नकाशी का काम दिखाएं इतनी महीन नकाशी की गई है और धान रखा गया है देखिए उपर से पानी निकालने के लिए नालियां भी जो बनी है उसको भी गवमुक जैसा या फिर सिर्मुक जैसा रखा गया है इतनी खुबचूरत कसीदा कारी है कि अगर उपर पानी जमेगा तो वो दिखाए जाएगा और ये युद्ध सर पर काम हो रहा है करीब हजार करोन से ज्यादा के इस प्रोजेक्ट में वारा नसी की नई तस्वीर है बाबा के दर्शन करने के लिए अभी तक ये माना जाता था कि जो 10 किलोमेटर का घेरा है य अपना प्वी खुर्सूर्टी अपना समर्पन माप्यानिकी बाभा के मंदिर के सामने समर्पर trades बाभा के ही जटा सब सकता है क्या-क्या बदला है पहले इतने वर्षों से हैं यहां का जो बाबा के आसपास की जो छेत्र थे बहुत कंजेस्टेट था मानि प्रणा से बहुत ही सुंदर भव्यों बन गया है हम लोग यहां पंडा समाज के तरफ से पहले प्रणा मंत्री जी को बढ़ाई देते हैं के दना सुंदर भवय करीडोर का विश्वना धाम का निर्माल उन्होंने करवाया और भवयता यहां पर बढ़ गई है और बाबा विश्वना जी की क्रिपाब मानिये प्रणा मंत्री जी के उपर सदेव बनी रहे पर दिखते हैं यात्री भी इसे बहुत खूस रहेंगे और यहां के इस्थानी लोग भी बहुत खूस हैं आप कैसे देखते हैं इस नए परीवर्तरि हैं? आपके लिए क्या अनुभव है ये क्योंकि आप ते इतने वर्षों से हैं लेकिन काशी ऐसा दिखता नहीं था मन देता है आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं और उसके साथ जो इसकी भविता है जो इसकी खासियत है मंदिर की वो ये की प्रांगण में आपको पहले पांच हजार से ज्यादा लोग नहीं आपाते थे अब प्रांगण है अब उसके अलावा इतने सारे प्रसिलिटेशन सेंटर्स हैं और इस भवित तस्वीर के साथ आपको अब यहां पर एक समय पर एक लाख लोग यानि एक लाख भगत आएंगे पहले इतनी भीड होती थी ल अगया लोईवाल इस यूट्यूब चैनल लिए